उन्नीस नंबर क्वेश्चन में कहा है कि in triangle A B C prove the following, यानी कि cos square B minus cos square C divide में बी प्लस सी और cos square C minus cos square divide में सी प्लस ए प्लस में cos square A minus cos square B equal to A plus B equal to में जीरो ला के दिखाना है। तो यहाँ पर भी फिर से हम लोग वही इस्तेमाल करेंगे, ठीक है। चलिए पहले सिंपल वे में इसको पहले तोड़ लेते हैं कि है क्या है। तो एक्चुअली में अगर इसको फैक्टराइज कीजिएगा यहाँ पे, है ना, तो आप देखोगे यहाँ पर कि साइन रूल का इस्तेमाल करते हुए क्या लिख दे, साइन रूल। तो साइन रूल, साइन रूल में क्या होता है कि ए डिवाइड में साइन ए, बी डिवाइड में sine B and C divide में साइन सी इक्वल टू के। तो ए के लिए यहाँ पर क्या लिखिएगा आप लोग, ए के लिए के इंटू में साइन ए, बी के लिए के इंटू में साइन बी एंड सी के लिए के इंटू में साइन सी लिख लीजिएगा। अब हम लोग चलते हैं from L H S, from L H S, और एल एच एस में भी किस पार्ट को लेते हैं, सिर्फ फर्स्ट वाले पार्ट को लेते हैं कि cos square B minus cos square C and divide में आपका बी प्लस सी पार्ट बचा हुआ। केस वन लेते हैं पहले, केस वन लेके चलते हैं। तीनों पार्ट को बारी बारी से करेंगे, पहले एक पार्ट को कर लें, उसके बाद पूरे पार्ट को एक साथ सिमिलरली लगा के कर लेंगे। तो बारीकी से देखिएगा यहाँ पर कॉस स्क्वायर बी है, अगर एंगल बी है तो साइड बी है, एंगल सी है तो साइड सी है। सिमिलरली यहाँ पर एंगल सी है तो साइड सी है, एंगल ए है तो साइड ए है, एंगल यहाँ पर ए है तो साइड ए है, एंगल बी है तो साइड बी है। पर एक को तोड़ लीजिए, जैसे इसको तोड़िएगा यानी कि फैक्टर कीजिएगा दो पार्ट में इसको, तो फॉर्मूला क्या होता है आपका कि cos square B minus cos square C equal to होता है कॉस बी प्लस में कॉस सी इंटू में कॉस बी माइनस में कॉस सी। इस फॉर्मूला को आप याद रखिए, जैसे साइन में होता है ना उस तरह से कॉस में भी होता है, इस बात को याद रखिएगा आप लोग। डिवाइड में चलते हैं हम लोग, तो बी के लिए क्या लिखेंगे, के इंटू साइन बी, तो के को कॉमन ले लेते हैं और बी के लिए सिर्फ साइन बी और प्लस में सी के लिए साइन सी, ठीक है, साइन सी। कितना क्लियर है। अब इसमें अगेन हम लोग क्या करेंगे, टू से मल्टीप्लाई करके इसको फिर से तोड़ेंगे, cos A into cos B, cos A plus cos B के फॉर्म में तोड़ेंगे। चलिए इस चीज़ को आगे देखते हैं। अब लिखते हैं cos B plus cos C के लिखते हैं क्या फॉर्मूला होता है, तो टू से अगर मल्टीप्लाई करेंगे, टू मल्टीप्लाई विथ टू, छोड़िए मल्टीप्लाई, आप तो समझ गए ना, मल्टीप्लाई करना है टू से, लिख दूँ मल्टीप्लाई बाई टू, ठीक है, दोनों तरफ ऊपर and numerator and and denominator, ठीक है। आगे समझते हैं, तो टू लगेगा यहाँ पे जैसे ही, तो आपका हो जाएगा कितना कॉस, ये तो करने की जरूरत है नहीं इसमें, क्योंकि तो डायरेक्टली फार्मूला होता है ना कॉस ए और कॉस बी का, तो आप डायरेक्टली लिख सकते हो यहाँ पर two into cos B plus C by two, two into cos B plus C by two into में cos B minus C by two, एक साथ हो गया। अगेन दूसरे वाले के लिए क्या था आपका कॉस बी माइनस सी था ना, तो माइनस वाला पार्ट में माइनस पहले लगता है, इंटू में साइन B plus C by two into में sine B minus C by two हो जाएगा आपका। और डिवाइड, डिवाइड में क्या था आपका, के into sine B plus C था, तो के को आप कॉमन निकाल रखे हो तो रहने दीजिए, और टू इंटू में sine B plus C by two into में sine B minus C by two, एक साथ छोड़ दीजिए इतना। अब सारे के सारे टर्म्स आपके क्या है, इंटू में है, यहाँ भी इंटू लगा हुआ है, यहाँ भी इंटू है, यहाँ भी इंटू है, सब जगह इंटू है। तो यहाँ पर कैंसिल वैंसिल कर सकते हैं आप चाहो तो। तो sine B plus C by two यहाँ पर दिख रहा है आपको, sine B plus C two यहाँ दिख रहा है, ये चीज़ यहाँ दिख रहा है, ये चीज़ यहाँ दिख रहा है, टू से टू भी कैंसिल आउट कर लो, ठीक है। और कुछ तो बचने वाला है नहीं, तो यहाँ पर जो बचेगा उसको आप लिख लो। बचेगा क्या हमारे पास, एक बचेगा आपका माइनस का two cos B plus C by two into में sine B minus C by two और डिवाइड में के बचा हुआ है। और इस पूरे टर्म को फॉर्मूला होता है आपका, उस फॉर्मूला को वापस लगा लीजिए जो लिखे थे हम लोग यहाँ पे, कि माइनस का साइन बी माइनस में साइन सी बाई के है, तो के माइनस कॉमन करके इधर डाल दीजिएगा, <clears throat> तो क्या होगा आपका sine B minus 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 plus, ऊपर कर देते हैं इसको, पहले लिख देते हैं, इसको पहले कर देते हैं ताकि ये पहले आ जाए, और साइन बी को बाद में, और डिवाइड में के का के। ये तो आज सिर्फ आपका एक टर्म हुआ। और ये टर्म किसके लिए आया था मैं उसे यहाँ पर लिख देता हूँ शुरू से कि कॉस स्क्वायर बी, ठीक है, और माइनस में कॉस स्क्वायर सी डिवाइड में आपका था बी प्लस सी के लिए टर्म आया है। तो आप गौर करिएगा कि जब बी प्लस सी यानी कि cos square B minus cos square C के लिए बी प्लस सी था, तो बी और सी था, तो यहाँ पे क्या बचा हमारे पास, बी और सी बचा प्लस में, है ना। तो सिमिलरली, सिमिलरली करके हम लोग आगे का टर्म को भी लिख सकते हैं ना ऐसा, तो लिख लेते हैं उस चीज़ को। <clears throat> सिमिलरली, सिमिलरली कि कॉस स्क्वायर सी माइनस में कॉस स्क्वायर ए डिवाइड में सी प्लस ए था, तो इसके लिए आप लोग क्या लिख सकते हो, आराम से लिख लीजिएगा, साइन ए माइनस में साइन सी बाई के, ठीक है। यहाँ पर एक चीज़ छूट गया हमारा, जब माइनस आएगा तो माइनस बी होगा ना, यहाँ पे ये माइनस बी वाला पार्ट होगा, और यहाँ पर माइनस माइनस लगना चाहिए तब तो कैंसिल होगा, क्योंकि बीच में जोड़ना है आपको। और एक और टर्म था आपका कि कॉस स्क्वायर ए माइनस में कॉस स्क्वायर सी, सी नहीं बी था, डिवाइड में आपका ए प्लस में बी था, इक्वल टू इसके लिए क्या लिखेंगे, तो साइन बी और माइनस में साइन ए डिवाइड में के। बस ये आपका पलट रहा है, बी पहले था सी बाद में था, यहाँ पे क्या हो गया, बी बाद में हो गया, सी पहले आ गया, सी यहाँ पे पहले था ए बाद में था, ए पहले आ गया, सी बाद में हो गया। यहाँ पर आप देखेंगे तो ए पहले था बी बाद में था, इसलिए बी पहले हो गया, ए बाद में हो गया, डिवाइड में के लगा हुआ है। तो एक चीज़ को आप प्रूफ कर लिए तो सबको ऐसे कर लीजिए। अब हम लोग एल एच एस की तरफ चलेंगे तो सबको क्या करना था, जोड़ना था, सबको क्या करना था भाई, जोड़ना था। तो आप लोग इसको जोड़ के एक बार इक्वल टू करके बस कैंसिल वैंसिल कर लीजिए। तो फिर से चलते हैं हम लोग एल एच एस की तरफ।
फ्रॉम एल एच एस, तो फ्रॉम एल एच एस में हमारे पास जो था अवेलेबल वो था आपका कॉस स्क्वायर बी माइनस में कॉस स्क्वायर सी दे रखा था, डिवाइड में था आपका B plus C, and again cos square C minus में कॉस स्क्वायर ए डिवाइड में था आपका सी प्लस ए, और plus cos square A minus में कॉस स्क्वायर बी डिवाइड में ए प्लस बी था, ये दे रखा था आपका एल एच एस पार्ट में। अब इस पार्ट के लिए आपको पता है क्या क्या लिखना है, यहाँ पर देखते चलेंगे। Cos square B minus cos square C B plus C के लिए क्या था, sine C minus sine B, तो यहाँ प्लेस कर लीजिए साइन सी माइनस में साइन बी डिवाइड में के, अगेन प्लस यहाँ पे हो जाएगा आपका साइन ए माइनस में साइन सी डिवाइड में के, अगेन प्लस इसके लिए, अ, साइन बी और माइनस में साइन ए डिवाइड में के। के को कॉमन निकाल लीजिए एक बार में, या फिर डायरेक्टली डिवाइड में लगा लीजिए के यहीं पर, तो बचेगा क्या आपके पास यहाँ पर साइन सी माइनस में साइन बी प्लस में साइन ए माइनस में साइन सी प्लस में साइन बी माइनस में साइन ए, ये बचेगा। यहाँ पर कैंसिल होना है, ए से कैंसिल कर लीजिए, साइन बी से साइन बी, साइन सी से साइन सी कैंसिल होगा। पूरा कैंसिल होने का मतलब जीरो डिवाइड में के, यानी कि ओवरऑल जीरो, और यही हमारा आर एच एस में लाना था, तो आगे आर एच एस और ये हमारा प्रूव हो गया। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा।